नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं focus study with Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। तो चलिए हीट एंड टेम्परेचर को आगे कंटिन्यू करते हैं। आज एक ऐसा टॉपिक हम लोग कवर करेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होगा आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग अगर बात किया जाए तो। प्रेशर कंसेप्ट समझेंगे, प्रेशर को रिलेट करेंगे बॉइलिंग पॉइंट से कि समुद्र तल से जब हम नीचे चले जाएं या फिर ऊपर जाएं तो वहाँ पर प्रेशर का इम्पैक्ट क्या होगा। जब हम पहाड़ों पे चढ़ते हैं तो नाक से खून का निकलना, खाने काफ़ी लेट से पकते हैं या खाने प्रॉपर वे में नहीं पकते हैं, या फिर हम लोग कुकर का इस्तेमाल क्यों करते हैं, यानी वहाँ पर हम लोग इंट्रोड्यूस करेंगे बॉइलिंग पॉइंट के कंसेप्ट को, यानी प्रेशर का और बॉइलिंग पॉइंट के रिलेशन को निकालेंगे। फिर बात करेंगे हम लोग मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट के कंसेप्ट को और उसको फिर प्रेशर से रिलेट करेंगे। और फिर हम लोग बात करेंगे कि बर्फ़ में नमक का मिला देना या कोई भी इम्प्योरिटी को जब हम मिला देते हैं तो उससे उसके मेल्टिंग पॉइंट पे, बॉइलिंग पॉइंट पे, फ्रीजिंग पॉइंट पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा, इस कंसेप्ट को समझने की कोशिश करेंगे। और अभी लेटेस्ट दरोगा मेंस का पेपर देखे हैं तो आपको वहाँ से सवाल बना है इस प्रेशर के कंसेप्ट से। लेकिन आपने सबसे पहले ये काम कर लेनी है कि जितने पेड स्टूडेंट्स हैं, मैंने आपको केमिस्ट्री में पहला टॉपिक मैटर्स पढ़ाया है, यानी पदार्थ पढ़ाया, चौदह या तेरह लेक्चर है उसमें, एग्जाम्पलर के सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करवा दिए हैं। वो एक ऐसा पार्ट है आपके फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी को अगर स्ट्रांग करना चाहते हैं ईमानदारी पूर्वक तो उसको एकदम एक एक कंटेंट को, एक एक कंसेप्ट को समझिएगा। नोट्स पीडीएफ मैं दे दिया हूँ तो इसका मतलब नहीं है कि पीडीएफ को पढ़ लें, वहाँ बहुत कुछ है। और ये जो आज आपका टॉपिक है, इससे पहले जो एवापोरेशन का या फिर वेपराइजेशन का कंसेप्ट दिया, उसका मेन निचोड़ वहाँ पे दे दिया गया था, इसीलिए। बाकी आप में से जो लोग यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, ये यूट्यूब पर भी जाएगा वीडियो, तो आप हमारे साथ अगर जुड़ना चाहते हैं तो एक बार जुड़ के देखिए। नाम छोटा है, चैनल छोटा है, सब्सक्राइबर वेस्ट कम है, कंटेंट की क्वालिटी I think जो अपर लेवल पे जो आप टीचर को मान रहे हैं उससे भी टक्कर का लेवल का कंटेंट है। बाकी देखिए हीट एंड टेम्परेचर थोड़ा लंबा चलेगा, C B T one C B T two के लिए है, दोनों के लिए है, तो इतना कुछ हम दे दें ताकि सी बी टी टू में जो नया चीज़ पढ़ना है हीट एंड टेम्परेचर को, उसको दो तीन दिन में निपटा लेंगे और केवल प्रैक्टिस चलेगा। लीवर मशीन, लीवर और मशीन करवाएंगे सी बी टी टू में अगर हम बैच लाते हैं तो, और उसके बाद आपका मास वॉल्यूम डेंसिटी वाला पार्ट बचेगा और प्रोजेक्शन व्यू साथ में लेके चलेंगे। वहाँ से फिर आपका ज्योमेट्रिकल फिगर पूरा आपका basic science engineering drawing ready हो जाएगा। इलेक्ट्रिसिटी का भी कुछ पार्ट वहाँ पे करा देंगे, लेकिन ये सब लंबा चलेगा क्योंकि इन्वायरमेंट यहीं पर हम आपको करवा दिए। देखिए एक पार्ट अभी अपलोड हुआ है, पार्ट करके अभी अपलोड होते जाएगा। कंटेंट की खूबसूरती देखिए, मतलब फिर आपको सोचना नहीं है सी बी टी टू में सब कुछ है, पूरा का पूरा चीज़ आपको यहाँ पर। इन्वायरमेंट भी सी बी टी वन में ही हम आपको करवा दे रहे हैं, क्योंकि देखिए इस बैच को हम आपके एन टी पी सी के स्टूडेंट्स भी एडमिशन लेंगे अभी, और आर पी एफ वाले भी लेंगे, ग्रुप डी वाले भी लेंगे, तो वहाँ इन्वायरमेंट का एक अच्छा रोल है। तो जब इन्वायरमेंट पढ़ना ही है आपको सी बी टी टू में, तो क्यों ना आप सी बी टी वन में ही पढ़ लीजिए, बार बार फी भी नहीं देना पड़ेगा। बाकी चलिए ठीक है, ये सब चीज़ें होगी ही, आगे बात करेंगे।
आज का क्लास स्टार्ट करते हैं हम लोग। चलिए बात करेंगे सबसे पहले हम लोग एटमॉस्फेरिक प्रेशर यानी कि वायुमंडलीय दाब को समझने की कोशिश करेंगे। देखिए एक एकदम बेसिक से चीज़ों को ले चलेंगे। नाम है वायुमंडलीय दाब। अच्छा, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया, उसको ज्वाइन कर लीजिए। अभी जितने लेटेस्ट पेपर हो रहे हैं ना, साइंस के हो चाहे जीके के, वो सब कुछ मैं मैं वहाँ डाल रहा हूँ। दरोगा का देखिए अस्सी पचासी क्वेश्चन को देखिए, क्या आप जो पढ़ रहे हैं और क्या क्वेश्चन आ रहा है उसको समझिए, और वाकई जो पढ़ रहे हैं उससे क्वेश्चन बन भी रहे हैं या नहीं, वो मैं भाई प्रैक्टिकली देखा। और स्टूडेंट का फीडबैक भी देखते चलिए कि वाकई जो जुड़े हैं हमारे साथ क्या उनका रिस्पॉन्स आ रहा है एग्जामिनेशन देने के बाद, पहले नहीं। चलिए, एटमॉस्फेरिक प्रेशर यानी कि वायुमंडलीय दाब के बारे में अगर हम बात करते हैं तो होता क्या है, तो दाब है ये भी, लेकिन कैसा दाब है, वायुमंडलीय दाब है। समझिएगा सबसे पहले ये क्या है आपका, ये आपको दिखाया गया है समुद्र यानी कि सी है, और इधर पर्वत है, पहाड़ है। यहाँ पर कोई एक व्यक्ति खड़ा है पॉइंट ए पे, इस व्यक्ति के ऊपर कुछ प्रेशर काम कर रहा है। अब आपको पता है ये क्या है, आपका वायुमंडल है। हाँ जी, अब ये नाम है वायुमंडल, यानी कि यहाँ मंडल किसका है, वायु का, यानी कि यहाँ प्रेजेंट है वायु, यानी कि एयर या फिर हवा कहेंगे। अब इस एयर या हवा में आपको पता है कि बहुत सारी गैसेस प्रेजेंट है, nitrogen gas, oxygen gas, carbon dioxide gas, argon gas, hydrogen gas. अब यहाँ से आपके सवाल बनते हैं कि कौन सा आपका कोई भी गैस का नाम देके, hydrogen gas, nitrogen gas, carbon dioxide gas, oxygen gas, अक्रिय गैस में कौन सी गैस की मात्रा सबसे अधिक प्रेजेंट होती है वायुमंडल में, ये आपके सवाल बनते हैं। और इसको हमने करवा दिया है केमिस्ट्री में, तो यहाँ हम डिस्कशन नहीं करेंगे। तो ये जितनी भी गैसेस का हमने नाम लिए हैं, तो ये गैसेस क्या करेगी, प्रेशर एग्जैक्ट करेगी, यानी प्रेशर लगाएगी। तो इस व्यक्ति पर जो प्रेशर लग रहा है एयर में प्रेजेंट गैस के द्वारा, उसको ही हम कहते हैं वायुमंडल प्रेशर या फिर एटमॉस्फेरिक प्रेशर, क्योंकि एटमॉस्फेयर के द्वारा लगाया जा रहा प्रेशर है, तो इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर। तो आप इसको अगर डिफाइन करें, तो अगर डिफाइन करना चाहें तो समुद्र तल पर खड़े व्यक्ति, ये आपका समुद्र तल है, सी लेवल है ये, इस लेवल पे कोई व्यक्ति जो खड़ा है उस व्यक्ति पर एयर के द्वारा लगाया, हवा के द्वारा लगाया जा रहा है जो प्रेशर, उसे ही हम कहते हैं वायुमंडलीय दाब या फिर एटमॉस्फेरिक प्रेशर। क्लियर हो गया। अब ये जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो लग रहा है इस पे ऊपर कितना लग रहा है, तो एटमॉस्फेरिक जो लग रहा है इस व्यक्ति के ऊपर पॉइंट ए पर, वो होता है वन एटीएम। एटीएम मतलब एटमॉस्फेरिक, इसको रिप्रेजेंट किया जाता है एटमॉस्फेयर को एटीएम से, यानी कि जो समुद्र तल पर जो व्यक्ति खड़ा है उस पर कितना प्रेशर काम कर रहा है, वन एटमॉस्फेयर। वायुमंडलीय दाब या एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या होता है, वायुमंडल में उपस्थित गैसों के द्वारा लगाया गया प्रेशर समुद्र तल पर खड़े व्यक्ति पर, उसे ही हम कहते हैं वायुमंडलीय प्रेशर या फिर एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एक atmosphere sorry atmospheric pressure equals to कितना होता है, वन एटीएम।
अब देखिए प्रेशर की जो एसआई यूनिट होती है वो होती है पास्कल। अब इसकी वैल्यू आपको याद रखना होगा क्योंकि ये एग्जाम में डायरेक्ट आपसे पूछ लिया जाता है। तो अभी यहाँ मैंने सारी चीज़ें लिख दी है। वन एटमॉस्फेरिक इक्वल्स होता है one zero one three two five pascal. Pascal क्या हो गया, एसआई यूनिट होती है प्रेशर की। अच्छा, ये वन एटीएम क्या है, वन एटमॉस्फेयर हो, यानी कि वायुमंडल के द्वारा लगाया गया प्रेशर, वो व्यक्ति के ऊपर जो समुद्र तल पे खड़ा है उस व्यक्ति पे जो प्रेशर लग रहा है वायुमंडल के द्वारा, कितना लग रहा है, एक एटीएम लग रहा है। या फिर ऑप्शन में आपको वन एटीएम ना दे करके दे देगा one zero one three two five pascal, तो इसका मतलब भी वन एटीएम ही होता है। और अगर इसको पॉइंट में लिखेंगे तो आप एक दो तीन चार पाँच को हटा करके पॉइंट डाल रहे हैं तो ten to the power five pascal आ जाएगा। जिधर ही हम लेफ्ट साइड जाएंगे तो टेन टू पॉजिटिव में आएगा और राइट साइड जाएंगे तो माइनस में आएगा। ये सब मैथ्स का पार्ट है। फिर पास्कल के बाद प्रेशर का यूनिट बार भी होता है, तो इसको हम अगर बार में कन्वर्ट करेंगे तो one A T M equals to होता है one point zero one three two five bar होगा। Ten to the power five pascal equals to one bar होता है, ठीक है ना। टेन, ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है कि one bar equals to how much pascal, तो एक बार में होता है ten to the power five pascal. तो ten to the power five pascal मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ, one bar equals to ten to the power five pascal, समझें? यानी कि ten to the power five pascal की जगह आपको मैंने एक बार लिख दिया है। तो one atmosphere equals to bar में पूछेगा तो one point zero one three two five bar हो जाएगा। अगर टोर भी आपकी यूनिट होती है प्रेशर की तो वन एटीएम इक्वल्स टू कितनी टोर, सात सौ साठ टोर, यानी कि seven sixty. One ATM equals to होता है seven sixty M M H G, और जब आप एम एम को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो 76 सेंटीमीटर एच जी हो जाएगा, क्योंकि ten one M M equals to sorry one centimetre equals to होता है टेन एम एम। तो जब आप एम एम को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करेंगे तो टेन से डिवाइड करिएगा इसको, तो ये आपका कन्वर्ट हो जाएगा सेंटीमीटर में। लेकिन इसका मतलब को आपको समझना होगा। मैंने यहाँ पर आपको क्या कहा कि जो समुद्र तल पर जो व्यक्ति खड़ा था उस पर जो प्रेशर लग रहा था उसे हमने कहा वायुमंडलीय प्रेशर या फिर एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब वो कितना होता है, वन एटीएम होता है, यानी कि वन एटमॉस्फेयर होता है। वन एटीएम, एटीएम मतलब क्या हो गया, एटमॉस्फेयर, और प्रेशर की जो यूनिट होती है वो होती है पास्कल। तो वन एटीएम इक्वल्स टू कितना होता है, one zero one three two five pascal होता है। पॉइंट में लिखेंगे तो ten to the power five pascal हो जाएगा। Ten to the power five pascal equals to one bar होता है तो one point zero one three two five bar भी होगा इसके equals to. One ATM equals to सात सौ साठ टोर भी होता है, सात सौ साठ एम एम एच जी भी होता है, और छिहत्तर यानी कि seventy six centimetre H G होता है। अब इसका मतलब को समझिएगा, एच जी मतलब क्या है, ये है आपका पारा हिंदी में कहेंगे, और इंग्लिश में इसे हम कहेंगे मरकरी, ठीक है ना। केमिस्ट्री में हम लोग इसको पढ़ लिए हैं, मेटल्स नॉन मेटल और पीरियोडिक टेबल में।
तो मरकरी, अब इसका मतलब क्या है, ये आपके पास एक ट्यूब हमने लिया है, ये एक पॉइंट है, ये पॉइंट पर प्रेशर काम कर रहा है। किसका प्रेशर काम कर रहा है, तो यहाँ पर हमने मरकरी डाला, ठीक है ना। तो ये मरकरी नीचे प्रेशर लगा रही है इस पॉइंट पर। अब समझिएगा यहाँ पर मरकरी हमने कितना फिलअप किया ट्यूब पे, तो साठ सौ साठ एम एम जो इसकी हाइट है मरकरी सॉरी ट्यूब की, उतने हाइट तक हमने मरकरी को डाला। तो मरकरी इस पॉइंट पे जो प्रेशर लगा रहा था वो कितना प्रेशर था, एक एटीएम के बराबर। मतलब हमने ये देखा कि जब मरकरी को हमने ट्यूब पे डाला और जैसे ये 760 एम एम हाइट तक ये ऑक्यूपाई किया ट्यूब को, तो इस पॉइंट पे जो प्रेशर काम कर रहा था इस मरकरी के द्वारा वो कितना था, वन एटीएम था। यानी कि वन एटीएम इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, सात सौ साठ एम एम एच जी। यानी कि जो व्यक्ति इस समुद्र तल पर जो खड़ा था उस पर जो प्रेशर वायुमंडल के द्वारा जो लग रहा था वन एटीएम, जब हम कोई ट्यूब में मरकरी को साठ तो सात सौ साठ एम एम तक अगर भरते हैं तो वो जितना प्रेशर लगाती है वो वन एटीएम के बराबर लगाती है। मतलब समुद्र तल पे खड़ा व्यक्ति पे जितना एटमॉस्फेरिक प्रेशर काम कर रहा था उतना ही ये लिक्विड क्या करता है, लगाता है, जब हम सात सौ साठ एम एम तक फिलअप कर देते हैं मरकरी को। अब ऐसा इसीलिए ना क्योंकि मरकरी क्या होता है ना, काफ़ी ज़्यादा हाईली डेंस होता है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा घना होता है। अब घना होने के कारण इसके द्वारा जो प्रेशर लगाया जा रहा है वो काफ़ी ज़्यादा अधिक अमाउंट में लगता है। देखिए डेंस कहने का मतलब ये वही बात हो गया केमिस्ट्री का पहला वाला टॉपिक, मतलब यहाँ पर जो पार्टिकल होंगे काफ़ी ज़्यादा सटे सटे होंगे, सटे सटे होने के कारण जो प्रेशर लगेगा वो ज़्यादा लगेगा। लेकिन गैस गैस के जो आप वायुमंडल के द्वारा जो प्रेशर लग रहा था वहाँ पे पार्टिकल क्या थे, काफ़ी दूर दूर, और इसके द्वारा प्रेशर काफ़ी कम लगेगा, इसलिए काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर पार्टिकल मिलेंगे तब जाके एक एटीएम लगेगा। लेकिन यहाँ कम पार्टिकल से ही वन एटीएम यानी कि वन एटमॉस्फेयर प्रेशर का काम हो जाता है। तो यहाँ पर जो मरकरी आपने देखा कि ट्यूब पे जब 760 एम एम हाइट को ऑक्यूपाई कर ली तो वो कितना प्रेशर लगा रहा था, वन एटीएम के बराबर। तो वन एटीएम इक्वल्स टू सात सौ साठ एम एम एच जी का मतलब समझ में आ गया। इसको कन्वर्ट हम करेंगे सेंटीमीटर में तो छिहत्तर सेंटीमीटर एच जी आता। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब आइए अब इस फिगर पे हम लोग चलते हैं। यहाँ पर आपको दो तीन पॉइंट आपको दिखाया गया है, point A, point B, point P और पॉइंट क्यू। अभी ऊपर हम लोग बात करेंगे, यानी समुद्र तल से ऊपर की हम लोग बातें करेंगे। अभी यहाँ पर हम लोग ये देख रहे हैं कि जब पॉइंट ए पर हम लोग यहाँ पर थे तो हमारे ऊपर जो प्रेशर लग रहा था वो कितना था, वन एटमॉस्फेयर प्रेशर था, या इसको हम लोग पास्कल में भी लिख सकते हैं one zero one three two five, और इसको हम लोग बार में भी लिख सकते हैं, और इसको हम लोग टोर में भी लिख सकते हैं, एम एम एच जी में भी हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब जैसे जैसे ये व्यक्ति जो है धीरे धीरे समुद्र तल से ऊपर चढ़ते चला गया और इस पॉइंट बी पे जब ये पहुंचता है तो यहाँ पर देखा ये गया कि इस देखिए इस व्यक्ति के ऊपर भी यहाँ पर अभी ये जो एटमॉस्फेयर है, ये वायुमंडल है, ठीक है ना, तो ये वायुमंडल में क्या होगा, गैस प्रेजेंट होगा, यहाँ पर इसके ऊपर भी प्रेशर लगेगा। बोलिए लगेगा कि नहीं लगेगा? बिल्कुल लगेगा।
यहाँ पर लगा। अब देखिए यहाँ पर जो प्रेशर लग रहा है पॉइंट बी पर जो व्यक्ति खड़ा है इस पर इतना एटमॉस्फेयर है, यानी इतनी गैस इसके ऊपर क्या करेगी, दाब लगाएगी। लेकिन इस व्यक्ति पे देखिए कितना प्रेशर काम करेगा, इतना, यानी कि इतना गैस जो है इसके ऊपर प्रेशर लगा रहा होगा। अब हमें ये बतलाइए पॉइंट ए पे जो प्रेशर लग रहा है वो पी ए हो जाएगा और पॉइंट बी पे जो प्रेशर लग रहा है उसे हम क्या कहेंगे, पी बी। तो कौन ज़्यादा अधिक होगा, पी ए या फिर पी बी? तो ये सिंपल सा एकदम बेसिक कंसेप्ट है। अगर से कोई भी अगर पूछ ले कि यहाँ पर जो समुद्र तल पे जो व्यक्ति खड़ा है और ये जो पर्वत पे या फिर समुद्र तल से जैसे जैसे ये व्यक्ति ऊपर जा रहा है तो जो वायुमंडल की जो ऊंचाई है वो देखिए घटती चली जा रही है। वायुमंडल की जो ऊंचाई है या डेप्थ बोल सकते हैं घट रही है। इसका मतलब ये कि गैस की भी मात्रा यहाँ पे कम हो गई। अब इतना ही गैस इसके ऊपर प्रेशर लगाएगा, लेकिन इस व्यक्ति के ऊपर इतना गैस प्रेशर अधिक लगा रहा है, तो इसके ऊपर जो प्रेशर लगेगा वो ज़्यादा लगेगा कंपैरेटिवली जो इस पॉइंट बी पे व्यक्ति खड़ा है। तो हमने ये देखा कि जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे, ठीक है ना, या फिर जैसे जैसे हम माउंटेन की ओर जाएंगे या टुवर्ड्स द माउंटेन हम लोग जाएंगे तो प्रेशर क्या होगा, वो डिक्रीज करते जाएगा। यानी हमने ये देख लिया कि ऊपर जाने पर, ठीक है ना, ऊपर जाने पर प्रेशर क्या होता है आपका, डिक्रीज होता है। क्यों? क्योंकि पॉइंट ए पर प्रेशर अधिक था कंपैरेटिवली पॉइंट बी पे। अब आइए, अब तो हम लोग समुद्र तल के ऊपर की घटनाओं को देख लिए कि जैसे जैसे ऊपर जा रहे थे प्रेशर हमारा कम होते जा रहा था। अब ये व्यक्ति जो था पॉइंट ए से एक बार यहाँ पर पॉइंट क्यू में आया और फिर एक बार यहाँ पर पॉइंट पी पे आया, तो क्या देखने को मिला, पॉइंट क्यू पे जो प्रेशर काम करेगा इस लिक्विड के द्वारा यहाँ पर, ठीक है ना, इतने लिक्विड इसके ऊपर काम करेगा, मतलब प्रेशर काम करेगा, और इस लिक्विड इस पॉइंट पी पे इतना सारा लिक्विड का प्रेशर इस पे काम करेगा। तो फिर से वही कंसेप्ट लॉजिकली अगर आप थोड़ा सा भी सेंस अगर लगाइएगा तो पॉइंट क्यू पे जो प्रेशर लग रहा है और पॉइंट पी पर जो प्रेशर लग रहा है, किस पॉइंट पर अधिक प्रेशर लग रहा है, तो पॉइंट पी पर। तो इसका मतलब हमने ये सीखा कि जैसे ही हम लोग समुद्र तल से नीचे की ओर जब जाएंगे या फिर गहराई पे जितना जाएंगे, डेप्थ हमारा जितना ही ज़्यादा, यानी कि समुद्र तल से हम जितना ही अंदर चलते चले जाएंगे, हमारा प्रेशर क्या होगा, इंक्रीज होते चला जाएगा, प्रेशर उतना ही ज़्यादा हो। देखिए यहाँ पर क्यू पर डेप्थ जो गहराई थी इतनी ही थी गहराई, ठीक है ना, इतनी गहराई थी, लेकिन क्यू पे देखिए गहराई क्या हो गई, पी पे हमारी गहराई क्या हो गई, देखिए बढ़ गई है, तो हमारी प्रेशर भी इंक्रीज हो गई। तो पॉइंट पी पर प्रेशर इंक्रीज होगा कंपैरेटिवली क्यू से। तो दो चीज़ यहाँ पर आपको सीखना है, यहाँ पर मैं इसका निचोड़ लिख दे रहा हूँ क्लियर कट में। पहला पॉइंट तो ये हमने देखा, क्या देखा कि समुद्र तल से, इंग्लिश में भी लिखेंगे, समुद्र तल से, समुद्र तल को हम लोग इंग्लिश में कहेंगे सी लेवल, ठीक है ना। सी लेवल से अगर हम लोग ऊपर जाते हैं, सी लेवल से अगर ऊपर जाते हैं यानी कि ऊपर जाते हैं यानी कि अपवर्ड अगर हम लोग जाते हैं तो प्रेशर इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा? तो प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज होगा। दाब क्या होगा, घटेगा। प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज होगा। आपने देखा समुद्र तल से जब हमने माउंटेन की ओर गया तो हमारा प्रेशर क्या हो गया, घट गया। लेकिन जैसे ही हम लोग समुद्र तल से सी लेवल से हम लोग नीचे जाएंगे, ठीक है ना, सी लेवल से अगर हम लोग नीचे जाते हैं, ठीक है ना, बॉटम अगर हम लोग जाएंगे सी लेवल से, तो हमारा प्रेशर क्या होगा, इंक्रीज होगा। प्रेशर क्या होगा हमारा, इंक्रीज होगा, यानी कि बढ़ेगा। तो यहाँ पे अभी ये दो पॉइंट आपको इतना अच्छे से समझ में आ गया होगा कि अब कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप देखिए दरोगा मेंस का पूछा गया सवाल है कि कोई व्यक्ति समुद्र तल पे खड़ा है और कोई व्यक्ति पहाड़ पे या पर्वत पे खड़ा है, किस व्यक्ति पे अधिक प्रेशर काम कर रहा होगा? तो सिंपल सी बात है, समुद्र तल पे खड़ा व्यक्ति पर जो प्रेशर लग रहा होगा एयर के द्वारा, वो कंपैरेटिवली पॉइंट बी पे व्यक्ति पे, पॉइंट बी पे जो व्यक्ति खड़ा है उससे ज़्यादा काम करेगा। क्यों? क्योंकि जो हवा में जो गैस की जो क्वांटिटी है वो काफ़ी ज़्यादा हो गई है, इतनी क्वांटिटी यानी कि मात्रा बहुत अधिक है गैस की जो इस पे ऊपर प्रेशर लगाएगा। ये बेसिक ठेठ भाषा में समझा रहे हैं। और पॉइंट बी पे मात्र इतना ही गैस है, यानी कि यहाँ पर इतना व्यक्ति इसके ऊपर प्रेशर लगा रहा है, यहाँ पर इतना ही व्यक्ति प्रेशर लगा रहा है, यानी पर्वत पर खड़ा व्यक्ति के ऊपर जो प्रेशर लग रहा है वो कम है। यानी कि जैसे जैसे हम समुद्र तल से सी लेवल से ऊपर अपवर्ड जाएंगे तो प्रेशर डिक्रीज करेगा, और जैसे ही समुद्र तल के हम लोग गहराई में चलते चले जाएंगे, ठीक है, तो प्रेशर क्या होगा, इंक्रीज। क्योंकि इस पॉइंट क्यू पे इतना व्यक्ति प्रेशर काम कर रहा था और इस पॉइंट पी पर इतना प्रेशर लगा रहा था। सिंपल सी बात है, गहराई पे जाने से सी लेवल से जितना ही हम लोग बॉटम पे जाएंगे तो प्रेशर क्या होगा, वो इंक्रीज करते चला जाएगा। क्लियर हो गया। एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या कहते हैं, समुद्र तल पे खड़ा व्यक्ति के ऊपर लगने वाला वायु में, वायुमंडल में जो प्रेजेंट गैस है उसके द्वारा जो प्रेशर लगाया जा रहा है उसे हम कहते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर, और वो कितना होता है, वन एटीएम के बराबर होता है। प्रेशर की एसआई यूनिट क्या होती है, वो होती है पास्कल, और वन एटीएम इक्वल्स टू होता है one zero one three two five pascal. और इसको हम लोग पास्कल में डेसिमल के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, बार में भी लिख सकते हैं। Seven sixty M M H G मतलब ये कि कोई एक ट्यूब है, उस ट्यूब में जब हम सात सौ साठ एम एम अगर मरकरी को फिलअप कर देते हैं तो वो मरकरी जब पॉइंट ये इस पॉइंट को हम कुछ भी नाम दे देते हैं जेड पॉइंट, इस जेड पॉइंट पे जितना प्रेशर लग रहा होगा ये प्रेशर उसके बराबर है, किसके बराबर, एटीएम के बराबर, वन एटीएम के बराबर, यानी कि समुद्र तल पे खड़े व्यक्ति पर प्रेशर पर लगने के बराबर इतना मरकरी इस पर उतना ही प्रेशर काम करेगा। ऐसा इसीलिए क्योंकि ये हाईली डेंस होती है। पूरा ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये सत्रह मिनट का जो अभी हमने लेक्चर दिया ना, यहाँ से आपके सवाल बनेंगे। अब हम लोग चलते हैं, अब यहाँ प्रेशर का कंसेप्ट आपने समझ लिया। अब मज़ा आएगा कि जैसे जैसे हम लोग पहाड़ों पे चढ़ेंगे तो क्यों नाक से खून बाहर निकलेगी, ठीक है, और फिर बॉइलिंग पॉइंट का कंसेप्ट, क्योंकि ये बेसिक चीज़ थी समझना।
तो चलिए जो कंसेप्ट को हम लोगों ने समझा, प्रेशर को, एटमॉस्फेरिक प्रेशर को, या फिर समुद्र तल से जब हम ऊपर चले जा रहे थे तो प्रेशर का इंक्रीज़ होना या डिक्रीज़ होना, इनको अब हम लोग प्रैक्टिकली जो यूज़ करते हैं या सवाल बनता है उस पर आते हैं। क्वेश्चन ये पूछा जाता है आपसे कि पहाड़ों पर जो आप चढ़ते हैं उस चढ़ने के दौरान आपने देखा है कई बार नाक से खून का बाहर आ जाना, ठीक है, इसके पीछे क्या रीज़न होता है? देखिए आप नॉर्मली अब मन में ये भी सवाल आने लगा होगा कि सर कभी-कभी गर्मियों के दिन में भी नाक से खून आने लगता है, तो उसके पीछे जो रीज़न है वो एक अलग रीज़न है, वो एक बायोलॉजिकली मतलब समझिए कि एक तरह से सर्टेनिटी में जो चेंजेस आया टेम्परेचर उसके कारण। लेकिन नॉर्मली टाइम पे आप जब देखते हैं कि आप जैसे हाई एल्टीट्यूड पे यानी कि उच्च अक्षांश पे जब आप चढ़ते हैं पर्वतों पे, पहाड़ों पर, तब आपके नाक से ब्लड में, आपके नाक से जो है ब्लडिंग होना स्टार्ट हो जाता है। उसके पीछे का रीज़न ये प्रेशर होता है। अब ये जो व्यक्ति है पॉइंट ए पे जो खड़ा है और ये जो व्यक्ति पर्वत पे खड़ा है यानी पॉइंट बी पे खड़ा है, ठीक है। इससे पहले एक कंसेप्ट ये जानिए, जो प्रेशर होता है, प्रेशर जो फ्लो करता है यानी कि प्रेशर का जो प्रवाह होता है ये जो हमेशा फ्लो करती है कहाँ से कहाँ, हाई टू लो यानी कि उच्च से निम्न की ओर फ्लो करेगा। मतलब ये कि प्रेशर यहाँ पर आपके पास टेन ए टी एम है यानी कि टेन एटमॉस्फेरिक प्रेशर है पी वन इक्वल्स टू, और पी टू की वैल्यू है ट्वेंटी ए टी एम यानी कि ट्वेंटी एटमॉस्फेरिक प्रेशर, या फिर आप इसको ऐसे भी लिखिए टेन बार, ठीक है, या आप इसको ऐसे लिखिए टेन पास्कल। मैं एक थोड़े देर के लिए, हालांकि जब यूनिट कन्वर्जन करेंगे तो चेंज हो जाएगा इसकी वैल्यू, टेन बार या फिर टेन पास्कल। तो आप हमें ये ट्वेंटी होगा, ये भी ट्वेंटी होगा, तो आप हमें ये बतलाइए प्रेशर किधर से किधर जाएगी, पी वन से लेके पी टू जाएगी या पी टू से पी वन। तो हमने ये जानता, हमने ये जाना है कि प्रेशर ऑलवेज फ्लो फ्रॉम कहाँ से कहाँ, हाई टू लो, यानी कि बीस से दस की ओर फ्लो करेगा। कब तक फ्लो करेगा? जब तक कि दोनों का प्रेशर इक्वल ना हो जाए, यानी कि पी वन की भी वैल्यू देखा जाएगा कुछ देर बाद बारह बार हो गया है और पी टू का भी वैल्यू बारह पंद्रह बार हो गया है, यानी कि दोनों का प्रेशर अब देखिए पंद्रह पंद्रह आ गया, अब जो है फ्लो नहीं करेगा, ठीक है, क्लियर हो गया। एक कंसेप्ट हमने ये समझ लिया कि प्रेशर कैसे फ्लो करेगा, कहाँ से कहाँ, हाई टू लो फ्लो करती है प्रेशर, ठीक है ना, उच्च दाब से निम्न दाब की ओर प्रेशर का फ्लो होता है। अब देखिए इस पॉइंट ए पे जो व्यक्ति खड़ा है अभी, ये वही व्यक्ति है जो पॉइंट बी पे है, ये चढ़ते चला गया पॉइंट बी पे और यहाँ चढ़ने के दौरान इसके नाक से खून निकलने लगा। तो इसके ऊपर जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो काम कर रहा था पॉइंट ए पे, ठीक है ना, जब ये पॉइंट ए पे था, इसके ऊपर अभी हम मान के चलते हैं इस पे कितना काम कर रहा था, ट्वेंटी पास्कल, ठीक है ना, इस पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा था, ठीक है। अब सिंपल सी बात है, पॉइंट बी पर जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर कितना काम करेगा, कितना भी होगा तो ट्वेंटी से कम होगा, मान के चलते हैं यहाँ पर पाँच पास्कल इस पे लग रहा था। क्यों ऐसा? क्योंकि हम समुद्र तल से जैसे जैसे ऊपर चले जाएंगे तो वायुमंडल में उपस्थित वायु की क्या होगी, मात्रा भी घटेगी, जिसके कारण प्रेशर भी घटेगा। तो यहाँ पर पाँच पास्कल है।
अब आपने बायोलॉजी में पढ़ा होगा ब्लड प्रेशर के बारे में, यानी यहाँ मैं लिख दूँ ब्लड प्रेशर, ठीक है ना। ब्लड को हिंदी में कहेंगे रक्त और प्रेशर का मतलब दाब, यानी कि रक्त दाब इसको कहेंगे, यानी कि ब्लड के द्वारा लगाया जाने वाला प्रेशर को हम कहेंगे ब्लड प्रेशर। अब ये ब्लड कहाँ फ्लो करती है, तो हमारे वेन में, इस तरह से वेन होती है, काफ़ी पतली वेन होती है, इसकी जो सेल होती है काफ़ी ही पतली और काफ़ी सॉफ्ट होती है, यानी कि जो ब्लड फ्लो कर रही होती है हमारी कहाँ, वेन में, ठीक है ना, वेन में या वेसल्स भी इसको आप बोल सकते हैं। तो अब यहाँ पे जो ब्लड इस प्रकार से मैं रेड कलर से फ्लो कर बना दूं, देखिए बायोलॉजी का लेक्चर जो हमने दिया है आपको एप्लीकेशन में नहीं दिखेगा, जब आप एडमिशन लीजिएगा आप हमें मैसेज करते हैं और उसके बाद आपको ग्रुप में ऐड करते हैं, तब बायोलॉजी का लेक्चर मिलता है। और वो बायोलॉजी का लेक्चर हमने कहा है कि आप पीसीएस का पेपर जब देंगे मेंस में काम आता है वो कंटेंट, इस लेवल का हमने दे ही दिया, तो फिर क्या ही आप दोबारा पढ़े, उसको पढ़ लीजिए, काम खत्म हो जाएगा आपका। तो ये जो ब्लड है, ये ब्लड जो प्रेशर जो एग्जैक्ट करती है इस वेन पे, इसी को हम क्या कहते हैं, बीपी, यानी कि ब्लड प्रेशर। तो ब्लड के द्वारा लगाया जाने वाला प्रेशर किसके ऊपर, वेन के ऊपर, उसे हम क्या कहते हैं, ब्लड प्रेशर कहते हैं। ऐसे ही बच्चे की तरह पढ़ाएं बायोलॉजी को भी। तो अभी हमने एक चीज़ समझा, दो चीज़ समझा, प्रेशर कहाँ से कहाँ हाई टू लो फ्लो करती है। दूसरा हमने ये जाना जो ब्लड प्रेशर होता है ये क्या होता है, ब्लड के द्वारा लगाए जाने वाला प्रेशर को हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। लेकिन ये ब्लड जो प्रेशर लगाती है किसके ऊपर, तो वेन के ऊपर, वेसल्स के ऊपर, और इसकी जो सेल होती है काफ़ी ही कमज़ोर होती है, ठीक। हमने जान लिया समुद्र तल पे जो ये व्यक्ति था जब, तब उसके ऊपर बीस पास्कल काम कर रहा था प्रेशर, और इसके ऊपर अभी जो पर्वत पे चढ़ गया तो ये पाँच पास्कल काम कर रहा था। अब इस इस व्यक्ति पे जो ब्लड प्रेशर था, ठीक है ना, इसका जो ब्लड प्रेशर अभी मेजरमेंट हमने किया तो इस व्यक्ति का जो ब्लड प्रेशर था इसका था मान के चलते हैं पंद्रह पास्कल, ठीक है। एक रफ वैल्यू ले रहे हैं, यूनिट पे नहीं नहीं जाना। तो आपको पता है प्रेशर किधर से किधर फ्लो करेगा, हाई टू लो, ठीक है। तो ब्लड प्रेशर यानी इस व्यक्ति के अंदर जो ब्लड फ्लो कर रहा था वो ब्लड जो प्रेशर लगा रही थी वो कितना प्रेशर था, पंद्रह पास्कल। और इस व्यक्ति के ऊपर जो एटमॉस्फेयर के द्वारा जो प्रेशर लगाया जा रहा था वो कितना था, बीस पास्कल। तो अभी हमें ये बतलाइए कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर और ब्लड प्रेशर में कौन सा प्रेशर अधिक है, तो एटमॉस्फेयर प्रेशर अधिक है। तो अभी अभी आपके बॉडी से क्या है कि जो ब्लड फ्लो नाक से बाहर नहीं होगी या कान से भी कभी कभी निकलती है, नहीं निकलेगी। अब जैसे जैसे आप धीरे धीरे ऊपर चल चलते गए, ठीक है ना, धीरे धीरे जब आप ऊपर इस प्रकार से पर्वत पे चढ़ते गए और फाइनली जब आपने पॉइंट बी को अक्वायर कर लिया, तो यहाँ पर क्या देखा आपने कि आपकी जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है यानी आपके ऊपर जो प्रेशर काम कर रहा था, यहीं से आप यहीं स्टेप से, इस स्टेप से ही मान के चलिएगा, यहाँ से ही आपके नाक से खून का बाहर आना धीरे धीरे स्टार्ट हुआ। तो आपने नेगलेंसी की और धीरे धीरे जब इस पॉइंट बी में पढ़ जब आप चढ़ गए तो काफ़ी ज़्यादा नाक से खून निकलना स्टार्ट हुआ।
तो यहाँ इसीलिए ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जैसे ही हम समुद्र तल से ऊपर चलते चल चढ़ते हैं तो हमारे ऊपर जो लगाया जा रहा था एयर प्रेशर, एयर के द्वारा जो प्रेशर, वो क्या हो रहा था, डिक्रीज हो रहा था। तो पॉइंट बी पे कितना लग रहा था हमारे ऊपर, पाँच पास्कल, और इस व्यक्ति का ब्लड प्रेशर कितना था, पंद्रह पास्कल, ठीक है ना। अब समझिएगा यहाँ से चीज़ों को, यहीं से आपका ब्लड बाहर आने लग गया क्योंकि यहाँ पर जो प्रेशर जो लग रहा था इस व्यक्ति के ऊपर एटमॉस्फेयर के द्वारा, एयर के द्वारा, वो हो चुका था अब चौदह पास्कल, ठीक है। और इसके ऊपर इसके बॉडी में जो ब्लड फ्लो कर रहा था वो कितना पास्कल लगा रहा था, पंद्रह पास्कल। अब देखिए ये इस व्यक्ति के ऊपर जब पाँच पास्कल हो गया एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ पे, तो अब ब्लड किधर से किधर फ्लो करेगा, हाई टू लो, यानी कि बीपी की वैल्यू और एटमॉस्फेरिक की एटमॉस्फेरिक वैल्यू अगर कंपेयर करेंगे तो किसकी वैल्यू ज़्यादा हो गई, बीपी की वैल्यू। तो अब आइए पॉइंट बी का कहानी यहाँ समझिएगा। पॉइंट बी पे क्या हो रहा है, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर लग रहा था इस व्यक्ति के ऊपर पाँच पास्कल लग रहा था, और इसके द्वारा ब्लड के द्वारा जो प्रेशर लग रहा था वो कितना था, पंद्रह पास्कल। अब जो ये प्रेशर लग रहा है, ये वेन पे जो प्रेशर लगा रही है ब्लड, वो इतना ज़्यादा हो गया है कि इसके वेन को क्या करेगा, रैप्चर कर देगा, यानी कि वेन यहाँ से फटती है। और ऐसा इसीलिए क्योंकि अब ये प्रेशर क्या करना चाह रहा है ना, हाई टू लो फ्लो करना चाहेगा, क्योंकि एटमॉस ये बाहर खून निकलना चाहेगा बॉडी से। क्यों? क्योंकि ये प्रेशर का भाई ये रूल ही है, ठीक है ना, कि हाई टू लो फ्लो करना। तो जिसके कारण ये प्रेशर देखिए बीपी की वैल्यू बढ़ नहीं रही है, बीपी की वैल्यू कांस्टेंट है। ये पीसीएस का पूछा गया सवाल है कि जब हम समुद्र तल से पर्वत की ओर चढ़ते हैं तो जो मानव द्वारा मानव व्यक्ति में प्रवाह जो रक्त है, यानी कि ह्यूमन बॉडी में जो फ्लो ऑफ ब्लड है, उसके द्वारा जो लगाया गया ब्लड प्रेशर यानी रक्त दाब है वो बढ़ती है या घटती है या नियत रहती है या कांस्टेंट रहती है, इंक्रीज होती है या डिक्रीज होती है। तो बीपी की तो वैल्यू देखिए यहाँ भी पंद्रह है, यहाँ भी पंद्रह, वो तो कांस्टेंट थी, लेकिन एटमॉस्फेरिक प्रेशर के कम हो जाने के कारण अब ये pressure high to low flow करना चाहेगी, यानी इस ब्लड इस ब्लड के द्वारा प्रेशर जो वेन पे काफ़ी ज़्यादा लगने लगेगा, क्योंकि बाहर से जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर था वो कम हो गया, जिसके कारण वेन क्या होगा, रैप्चर होगा, फटेगा, और खून जो होती है बॉडी से हमारी बाहर आती है, जो हमें देखने को मिलता है नाक से। अब नाक से ही क्यों? क्योंकि नाक में जो वेन है वो काफ़ी ज़्यादा पतली होती है, इसलिए हमें वहाँ से ब्लड का फ्लो होने को देखने को मिलता है, ठीक है। तो अब आइए आउटकम पे कि पहाड़ों पे चढ़ने के दौरान नाक से खू-, नाक से खून क्यों बाहर आने लगते हैं। रीज़न यही है कि जैसे जैसे हमारी एल्टीट्यूड इंक्रीज होती जाती है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर वो क्या होता है, कम होता है, और जिसके कारण हमारे बॉडी में जो रक्त प्रवाह है यानी कि जो फ्लो ऑफ ब्लड है, वो ब्लड प्रेशर क्या करता है, हाई टू लो फ्लो करना चाहती है, जिससे हमारी नाक की जो वेन है वो काफ़ी पतली होती है, वो फट जाती है, जिससे नाक से हमें खून का बाहर आते हुए दिखने को मिलता है। तो on mountain blood comes out from nose due to pressure difference because at high altitude outside atmospheric pressure become lower than pressure inside the body. समझ में आया? On mountain blood comes out यानी कि जब आप पर्वत पर चढ़ते हैं उस समय खून जो आपके नाक से बाहर आते हैं, क्योंकि जो प्रेशर डिफरेंस है, ये देखिए प्रेशर डिफरेंस यहाँ पर जो होता है क्या होता है, एट हाई एल्टीट्यूड पे, ऊंचाई पर आउटसाइड की जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो क्या होती है, कम हो जाती है। और जो इनसाइड इस बॉडी के, इस व्यक्ति के बॉडी में जो इनसाइड प्रेशर लग रहा था, जिसे हम कह रहे थे बीपी, ब्लड प्रेशर, वो अधिक हो जाती है। क्लियर हो गया, ये आपका रीज़न होता है। तो यहाँ पे इसको अभी तो आपने समझ लिया है। अब हम लोग आगे चलते हैं, इसके बाद वाला जो कंसेप्ट है, अब अगला जो कंसेप्ट पढ़ेंगे, ऊंचे पहाड़ों में खाना दे, देर से क्यों पकता है, बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है यहाँ से भी। देखिए ये अभी जितना चीज़ पढ़ रहे ना, ये डेली लाइफ से रिलेट करके आपका साइंस पढ़ रहे हैं हम लोग, फिजिक्स को डेली लाइफ में हम लोग अप्लाई कर रहे हैं, और यही डेली लाइफ का सवाल आपके एग्जाम में बनता है कि पर्वतों पे चढ़ने के दौरान या फिर समुद्र तल से जब हम नीचे गहराई पे जाते हैं उस दौरान प्रेशर का इम्पैक्ट हमें बतलाइए। अब जो हम लोग इंट्रोड्यूस करेंगे बॉइलिंग पॉइंट के कंसेप्ट को, यहाँ से अब बॉइलिंग पॉइंट के कंसेप्ट पे आते हैं। तो आगे हम लोग एप्लीकेशन पे कंटिन्यू करते हैं, यूट्यूब पे अभी यहीं पर रोकेंगे हम लोग। नेक्स्ट एग्जाम्पल डेली लाइफ से रिलेट करके यहाँ से सवाल बनेगा कि ऊंचे पहाड़ों में खाना देर से क्यों पकता है। क्लियर। चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जो देख रहे हैं, ये आपका समुद्र तल हो गया, ये आपकी पर्वत हो गई है। क्लियर हो गया। हमने ये जाना कि जैसे जैसे समुद्र तल से ऊपर चलते चले जाएंगे तो जो आपका प्रेशर है वो क्या होगा, डिक्रीज होते चला जाएगा। अब यहाँ आपको एक चीज़ समझना है, जैसे कि उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में आपका इलाहाबाद हो गया, कानपुर हो गया, या फिर बिहार में आपका पटना हो गया, झारखंड हो गया एक स्टेट। लेकिन हम अगर कंपैरिजन इसका करेंगे जम्मू एंड कश्मीर से या फिर हम लेह लद्दाख से कंपैरिजन कर रहे हैं, तो आप बताइए अगर मैं एल्टीट्यूड यानी कि हाइट से कंपैरिजन करूं तो ये जो आपका देश है जम्मू एंड कश्मीर, देश बोल रहा हूँ माफ़ करिएगा, राज्य है, या फिर आपका लेह लद्दाख है, और इलाहाबाद से या पटना से जब हम इसको कंपैरिजन करेंगे तो हाइट के अकॉर्डिंग बात करेंगे तो लेह लद्दाख ऊंची, इसकी ऊंचाई जो है थोड़ा ऊपर ऊंचाई में ये स्थित है कंपैरेटिवली पटना से। अब ये मैं इसलिए बोल दिया ना क्योंकि एग्जाम में आपको समुद्र तल पर्वत नहीं दे करके बोल देगा कोई व्यक्ति पटना में है या फिर वो जब आपका यहाँ पे जा रहा है जम्मू एंड कश्मीर जा रहा है, लद्दाख जा रहा है, तो खाना देर से क्यों पकता है, प्रेशर का, बॉइलिंग पॉइंट का यहाँ पर वेरिएशन पूछेगा। तो इसलिए मैं यहाँ पर इन सारी चीज़ों का नाम ले रहा हूँ। मतलब यहाँ आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि हाइट या फिर इसे कहते हैं एल्टीट्यूड, ठीक है ना, इसके ऊपर डिपेंड करेगा, क्योंकि जैसे जैसे हमारी हाइट इंक्रीज होती चली जाएगी, यानी कि समुद्र तल से जैसे जैसे हम ऊपर जाएंगे, पर्वत की ओर जाएंगे, तो प्रेशर क्या होता है, डिक्रीज होता है। पानी की जो बॉइलिंग पॉइंट होती है वो होती है 100 डिग्री सेल्सियस। ये एक स्टेटमेंट गलत स्टेटमेंट है। क्यों?
क्योंकि आज मैं अभी आपको दिखाऊंगा कि पानी की बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस से कम भी हो सकता है या फिर 100 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा भी हो सकता है। लेकिन अगर मैं कहूँ समुद्र तल पे पानी की जो बॉइलिंग पॉइंट होती है वो होती है 100 डिग्री सेल्सियस, तो ये एक स्टेटमेंट सही है। अब हर लिक्विड की अलग होगी, जैसे अल्कोहल की बात की जाए तो उसकी बॉइलिंग पॉइंट अलग होती है, पारा की अलग होती है बॉइलिंग पॉइंट। अब ये बॉइलिंग पॉइंट कहने का मतलब क्या कि पानी का जो बॉइलिंग पॉइंट है 100 डिग्री सेल्सियस है, मतलब ये कि आपने पहले ये बतलाइए, आपने कुछ हीट दिया होगा पानी को, इस प्रकार से हीट दिया तब जाकर के पानी क्या हुआ, 100 डिग्री सेल्सियस पे पहुंचा। समुद्र तल पर जो पानी है उसने कुछ हीट लिया, उस हीट को लेने के बाद इसका तापमान 100 डिग्री सेल्सियस हो गया। अब इसके बाद अगर आप 100 डिग्री सेल्सियस देंगे, माफ़ करिएगा, इसके बाद अगर आप हीट देंगे तो पानी का बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस है और इसने अचीव कर लिया है 100 डिग्री सेल्सियस, तो अब आप हीट देंगे तो इसका टेम्परेचर इंक्रीज नहीं होगा, बल्कि अब ये पानी किस में बदल जाएगा, भाप में, यानी कि वेपर में बदल जाएगा। यानी कि अब ये पानी अपने स्टेट को चेंज करने में लग जाएगा। यानी अब जो आप ऊष्मा देंगे वो कौन सी ऊष्मा होगी, लेटेंट हीट होगी, गुप्त ऊष्मा होगी। जो ऊष्मा क्या करेगा, इसके तापमान को ना बढ़ा करके इसके स्टेट को चेंज करने में लग जाएगा। क्लियर हो गया? यानी कि बॉइलिंग पॉइंट कहने का मतलब यह है कि वो तापमान जिस पर अब जो आपका लिक्विड है क्या होगा, अपना टेम्परेचर को इंक्रीज नहीं कर पाएगा, अपने स्टेट को चेंज करने में लग जाएगा। तो अभी देखिए जो समुद्र तल पे जो पानी है इसका तापमान 100 डिग्री सेल्सियस है, तो इसके पास 100 डिग्री सेल्सियस तापमान कब आएगा, जब इसको हीट मिलेगा। हीट कैसे निकालते हैं, एम सी डेल्टा टी। तो हम चलिए मास ले ले रहे हैं, 100 ग्राम पानी है, ठीक है ना। अब आपको पता है कि स्पेसिफिक हीट जो वाटर की होती है, हमने बहुत अच्छे से पढ़ाया है स्पेसिफिक हीट वाटर की, यानी कि क्या कि इसकी जो यूनिट हमने क्या पढ़ा था, कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, यानी कि एक ग्राम वाटर का तापमान एक डिग्री सेल्सियस इंक्रीज करने में हमें कितना कैलोरी उसमें लग रही थी, एक कैलोरी। नेक्स्ट, यानी अगर मैं इसको यूनिट में लिख दूँ एक ग्राम एक कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, तापमान कहाँ से कहाँ इसका डिफरेंस लेंगे तो पानी जीरो से हंड्रेड पहुंचा तो डेल्टा टी कितना आ जाएगा, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। पानी कितना था, सौ ग्राम, ये ग्राम से ग्राम कट गया, डिग्री सेल्सियस से डिग्री सेल्सियस कट गई, यानी इसके पास, यानी कि यहाँ पर जो पानी है इसके पास कितनी ऊष्मा आ गई, हंड्रेड इंटू हंड्रेड, यानी कि एक दो तीन चार, यानी कि दस हज़ार कैलोरी इसके पास ऊष्मा है। यानी यहाँ पर जो पानी है इसकी जो तापमान 100 डिग्री सेल्सियस है, यानी इसके पास कितनी ऊष्मा है, दस हज़ार कैलोरी ऊष्मा है। समझिएगा। अब जैसे जैसे हम ऊपर चलते चले गए तो हमारे, हम जब यहाँ इस पॉइंट पर पहुँचते हैं, ठीक है ना, इस पॉइंट बी पे जब पहुँचे तो यहाँ पर जो पानी है, मेरे मान के चलते हमने मेरे पास एक मग पानी है, कोई एक बोतल पानी है, तो अब इस पानी का मुझे पहले ये बतलाइए, यहाँ पर जो प्रेशर होगा वो क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा, बिल्कुल डिक्रीज होगा। और यहाँ पर जो प्रेशर था पॉइंट ए पे और पॉइंट बी पे, ठीक है ना, पॉइंट ए पे और पॉइंट बी पे, हमें ये बतलाइए पॉइंट ए पर जो प्रेशर होगा और पॉइंट बी पर जो प्रेशर होगा कौन ज़्यादा होगा, तो पॉइंट ए पे जो प्रेशर होगा वो ज़्यादा होगा, ठीक है।
अब एक रिलेशन आपको याद रखना है कि जो प्रेशर जो होता है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में आपकी बॉइलिंग पॉइंट होती है। मतलब ये कि अगर प्रेशर बढ़ेगा तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा और अगर प्रेशर डिक्रीज करेगा तो बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज होगा। यानी प्रेशर इंक्रीज तो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज होगा और अगर प्रेशर डिक्रीज तो बॉइलिंग पॉइंट आपकी डिक्रीज करेगी, ठीक है। तो आप हमें ये बतलाइए, जब पॉइंट ए से आप पॉइंट बी गए तो प्रेशर क्या हुआ आपका? प्रेशर आपका डिक्रीज हुआ, तो आपकी जो पॉइंट बी पे जो बॉइलिंग पॉइंट होगी वो भी क्या होगी आपकी? डिक्रीज होगी। मतलब क्या, ये पॉइंट बी का मैं कहानी बतला रहा हूँ। मतलब ये जो पानी अभी पॉइंट ए पे 100 डिग्री सेल्सियस पे उबल रहा था, मतलब पानी को जब तक 10,000 कैलोरी आप उष्मा ना दे देते हैं तब तक इसका तापमान 100 डिग्री सेल्सियस नहीं होता और पानी उबलने नहीं लगता। लेकिन इस केस में जैसे ही पॉइंट बी पे हम जब गए तो हमने ये देखा कि प्रेशर क्या हो गया, डिक्रीज हो गया, क्योंकि जैसे ही समुद्र तल से ऊपर जाएंगे तो प्रेशर डिक्रीज करेगा, तो प्रेशर डिक्रीज करेगा तो बॉइलिंग पॉइंट आप भी आपका डिक्रीज करेगा। तो बॉइलिंग पॉइंट हमने पॉइंट बी पे देखा कि इसकी जो पानी की बॉइलिंग पॉइंट आ गई है वो आपकी आ गई है 95 डिग्री सेल्सियस। बॉइलिंग पॉइंट का डिक्रीज हो गया, देखिए 100 से अब 95, मतलब क्या कि अब ये जो पानी है इसको अब कितनी ऊष्मा चाहिए, तो यहाँ से निकाल लीजिए Q equals to M C delta T. Mass कितना है उतना ही पानी लेगा 100 ग्राम, इसकी स्पेसिफिक हीट की जो वैल्यू आएगी कितनी, 1 कैलोरी पर ग्राम डिग्री सेल्सियस, और डेल्टा टी में चेंज कितना आएगा 0.95 से 95 डिग्री सेल्सियस। इसको इसको कट करेंगे, ग्राम से ग्राम कटेगा, यानी यहाँ 95 और 2 0 यहाँ पर, ठीक है, यानी कि पंचानवे सौ, नौ हज़ार पाँच सौ कैलोरी ये ऊष्मा लेगी। अब समझिएगा यहाँ पर ये डाटा इसलिए लिख रहे हैं ना ताकि आपको एकदम प्रैक्टिकली चीज़ें समझ पाए। पॉइंट बी पर कितना ऊष्मा आपको चाहिए, पॉइंट बी पर जो ऊष्मा चाहिए आपको 9500 कैलोरी ऊष्मा चाहिए, और पॉइंट ए पर आपको कितना ऊष्मा चाहिए, आपको 10000 कैलोरी ऊष्मा चाहिए, ठीक है। अब बतलाइए हमें, जब हम समुद्र तल पे जो पानी लेके खड़े थे, यहाँ हमें खाना बनाने के लिए यहाँ पर एक डेगची पानी लेके रखे हुए थे, और इसमें अब हम क्या करेंगे, आलू डालेंगे, ठीक है ना। अब हम आलू डालते हैं जब हम समुद्र तल पे थे, पॉइंट ए पे जब थे, ठीक है, और अब हम आलू डाल रहे हैं जब हम पर्वत पे चढ़ गए हैं या पॉइंट बी पे आ गए हैं। क्लियर हो गया। तो ये जो पॉइंट बी की जब हम बात कर रहे थे तो ये पानी को जो बॉइलिंग पॉइंट है वो क्या हो गया, कम हो गया। कितना हो गया, पंचानवे डिग्री सेल्सियस हो गया। मतलब इसके पास उष्मा कितना है, पंचानवे सौ कैलोरी है, और इस ए पे यानी समुद्र तल पे जो पानी उसके पास उष्मा कितना है, दस हज़ार कैलोरी है। तो अब हमें ये बतलाइए, जो ये आलू है और पॉइंट बी पे जो आलू है इससे क्या करेगी, ये उष्मा लेगी। पानी में जब आप गर्म पानी खौलते हुए पानी में जो अब आप आलू को डालते हैं उबालने के लिए, बॉईल करने के लिए, तो उस आलू को उष्मा कहाँ से मिलेगी, वही उबला हुआ पानी से मिलेगा। यानी उस उबले हुए पानी के पास क्या होगा, उष्मा होगा। तो पॉइंट बी पर्वत पे जो पानी उसके पास उष्मा पंचानवे सौ है, तो इस कितना लेगा, ये उष्मा इससे ही लेगा, पंचानवे सौ से ही लेगा। और ये उष्मा किससे लेगी, पॉइंट ए वाला जो आलू है ये दस हज़ार कैलोरी, तो किससे ज़्यादा इसको उष्मा मिलेगा, सिंपल सी बात है, इसके पास दस हज़ार कैलोरी उष्मा ज़्यादा है तो इससे उसको उष्मा ज़्यादा मिलेगा।
कंपैरेटिवली पॉइंट बी से। तो पर्वत पे जो आलू था, यहाँ पर जो पॉइंट बी की बात करें, और जो समुद्र तल पे जो आलू था, इसको ज़्यादा उष्मा मिला तो ये अच्छी तरह से पक जाएगा, यानी कि बॉईल कर जाएगा। लेकिन ये उष्मा उतना नहीं दे पाया क्योंकि इसके पास पंचानवे सौ कैलोरी ही थी, तो ये अच्छी तरह से नहीं पका, ये थोड़ा कच्चा ही रह गया। तो इसीलिए पहाड़ों पर क्या होता है, हम लोग कुकर अब लेकर के चलते हैं ताकि ये आलू अच्छी तरह से पक पाए। तो ये समझ में आ गया कि क्यों पहाड़ों पर कुकर लेके जाते हैं, क्योंकि उसका फंक्शन अभी हम लोग बतलाएंगे। ये आपको समझ में आ गया ना कि पहाड़ों पर या फिर जैसे जैसे हम ऊपर चढ़ते जाएंगे तो खाना कच्चा क्यों होता है, तो बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है, डिक्रीज होता है। बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज क्यों होता है, क्योंकि प्रेशर डिक्रीज हो जाती है। और बॉइलिंग पॉइंट देखिए, अभी यही पानी जो समुद्र तल पे इसका जो बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस था, वही पानी देखिए जैसे जैसे ऊपर गया तो इसकी बॉइलिंग पॉइंट 95 डिग्री सेल्सियस हो गया। इसीलिए बॉइलिंग पॉइंट कोई फिक्स नहीं है, समुद्र तल पे हम लोग 100 डिग्री सेल्सियस लेते हैं। अब ये तो फंक्शन समझ में आ गया ना कि किस प्रकार से खाना कच्चा रह जाता है पहाड़ों पर हम जाते हैं, और किस प्रकार से बॉइलिंग पॉइंट आपका डिक्रीज करता है। अब कुकर हम लोग क्यों लेके चलते हैं, इसके कंसेप्ट को समझते हैं। अब कुकर का कंसेप्ट लेते हैं। ये हो गया आपका कुकर और ये हो गया आपका एक डेगची, खुला हुआ डेगची है। पानी उतना ही है, 100 ग्राम पानी हमने लिया है। अब आपको पता है कि पानी जो था ये आपका बॉयल कितना हो रहा था, ये खुले हुए डेगची पे 100 डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। तो जैसे जैसे आप हीट नीचे से देंगे तो कुछ उसमें बाहर भी निकलेगी, और आप देखिए कि ऊपर से आपको कुछ एक डायरेक्शन में इस प्रकार से भी दिख रहा है, तो ये एटमॉस्फेयर के द्वारा प्रेशर लग रहा है, तो ये नीचे में भी कुछ प्रेशर लग रहा है। तो फाइनल पानी जो आपका उबलता है 100 डिग्री सेल्सियस पे खुले डेगची पे उबलना स्टार्ट हो जाता है। तो 100 डिग्री सेल्सियस मतलब इसके पास ऊष्मा कितनी है, 10,000 कैलोरी। अब देखिए ये तो हो गया आपकी सिंपल सी बात, जब समुद्र तल पे थे तो आप डेगची में खाना बना लिए, आलू अच्छी तरह से यहाँ पर जो रखा था आपने पक गया वो 10,000 कैलोरी में। लेकिन अब हम जब पर्वत में गए तो हम कुकर इसीलिए लेकर के गए क्योंकि कुकर का सबसे पहले समझिए कि पहले वो ऊपर से क्या हुआ था, ढका हुआ होता है। अब यहाँ पर पानी है तो जैसे आपने हीट दिया है, ठीक है, अब आपने यहाँ पर हीट दिया है तो हीट के कारण ये पानी क्या करेगा, पहले ये उष्मा कुछ लेगा। अब ये जो उष्मा कुछ बाहर निकलना चाहेगा लेकिन यहाँ पर ढक्कन बंद है, इसके कारण ये क्या करेगा, नीचे प्रेशर लगाएगा। तो देखिए एक तो यहाँ से हीट से इसको प्रेशर मिल रहा है पानी को, और ऊपर से भी इसको प्रेशर मिल रहा है। लेकिन इस केस में क्या था, पानी केवल नीचे से जो हीट मिल रहा था पानी को, इसके कारण इसको प्रेशर मिल रहा था, इसके पार्टिकल इधर उधर मूव कर रहे थे, केमिस्ट्री का पहला वाला पार्ट। लेकिन यहाँ से कुछ हीट बाहर या फिर वह तो कुछ प्रेशर बाहर में निकल जा रही थी क्योंकि खुला हुआ है। तो इस केस में लेकिन ऊपर से भी प्रेशर लगने के कारण यहाँ पर जो प्रेशर काफ़ी ज़्यादा हो जाता, प्रेशर इंक्रीज हो जाता, और प्रेशर अगर इंक्रीज हो जाएगा तो बॉइलिंग पॉइंट भी क्या हो जाएगी आपकी, इंक्रीज हो जाएगी। तो प्रेशर कुकर के अंदर हमने देखा जो आपकी जो बॉइलिंग पॉइंट है इसकी, ठीक है ना, इसकी जो बॉइलिंग पॉइंट है वो हो गई है 104 डिग्री सेल्सियस। मतलब क्या, मतलब जो पानी 100 डिग्री सेल्सियस में समुद्र तल पे खुले डेगची में उबल रहा था, कुकर में अब ये 104 डिग्री सेल्सियस पे उबलेगा, मतलब ये और ज़्यादा हीट लेगा। जब तक कि ये पानी 104 डिग्री सेल्सियस में ना आ जाए तब तक ये हीट लेते रहेगा, लेकिन ये 100 डिग्री सेल्सियस तक ही हीट लेगा। उसके बाद जो हीट लेगा वो टेम्परेचर इंक्रीज नहीं करेगा, वो हीट क्या करेगा, इसको भाप में बदलने में लग जाएगा। लेकिन ये 100 के बाद भी ये हीट लेगा, और हीट कब तक लेगा, 104 डिग्री सेल्सियस तब तक ना आ जाए। तो अब देखिए इस पानी की बात की जाए जो इस कुकर के अंदर है, इसके पास अब कितनी ऊष्मा है, तो निकालते हैं एम सी डेल्टा टी। देखिए अप्लाई कर रहे हैं न्यूमेरिकल को यहाँ थ्योरेटिकल वे में, तो डेल्टा टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो से 104 में डेल्टा टी की वैल्यू हो जाएगी 104 डिग्री डिग्री सेल्सियस। तो डिग्री सेल्सियस से ये कट जाएगी, ग्राम से ग्राम ये कट जाएगी, यानी कितनी वैल्यू हो जाएगी one zero four double zero, यानी दस हज़ार चार सौ कैलोरी। अब देखिए जो यहाँ पर आलू को जो ऊष्मा मिल रहा था इस दस हज़ार से, और अब कुकर के अंदर जो रखा हुआ है आलू उसको ऊष्मा मिलेगी किससे, दस हज़ार चार सौ चार सौ कैलोरी से। तो इस आलू को अब ऊष्मा किससे ज़्यादा मिलेगी, तो कुकर में रखा हुआ जो पानी है उससे इसको ज़्यादा ऊष्मा मिलेगी कंपैरेटिवली जो खुले हुए बर्तन में रखा हुआ था। इसीलिए अब आप समझिए कि जब हम पर्वत पहाड़ों पे या ऊंचे हाई अल्टीट्यूड पे जाते हैं तो कुकर इसलिए लेके जाते हैं क्योंकि जो आलू को दस हज़ार कैलोरी से ऊष्मा मिल रही थी, अब उतना, क्योंकि आलू को पकने के लिए इतना ऊष्मा चाहिए था, ठीक है ना, और लेकिन हम जब इस डेगची को ही अब जैसे पर्वत पे ले गए तो केवल हमें कितना मिल रहा था, पंचानवे सौ कैलोरी, जिसमें ये नहीं पक पा रहा था। अब फाइनली हमने कुकर लिया तो इसका टेम्परेचर इंक्रीज हो गया, और टेम्परेचर इंक्रीज इसीलिए हुआ क्योंकि प्रेशर इंक्रीज हुआ। क्यों हुआ मैंने बतलाया, प्रेशर इंक्रीज तो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज। तो अब इस पानी को ऊष्मा कितना मिल गया, दस हज़ार चार सौ कैलोरी, यानी कि अब इससे जितना ऊष्मा निकल रहा है जितना इसको दस हज़ार में चाहिए था, या हो सकता है इससे ज़्यादा ही ऊष्मा इस आलू को अब मिलने लगेगा। तो हो सकता है आलू जल्दी भी उबल जाए कुकर में, इसलिए जल्दी खाना बन भी जाता है, या फिर पहले जो कच्चा था अब कुकर में अब ये एक्चुअल वे में पक जाएगा। तो इस प्रकार से कुकर का कंसेप्ट समझ में आ गया कि होता क्या है कि कुकर के अंदर क्या होता है, प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। प्रेशर इंक्रीज के कारण बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाती है, और बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो गई तो उसमें जो ऊष्मा है उसकी क्वांटिटी अधिक हो जाती है। इस प्रकार कुकर का कंसेप्ट क्लियर, यानी हमने यहाँ दो चीज़ सीख लिया, प्रेशर इंक्रीज करेगा तो बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज करेगा, और प्रेशर डिक्रीज करेगा तो बॉइलिंग पॉइंट डिक्रीज करता है। प्रेशर के अंदर, कुकर के अंदर प्रेशर भी इंक्रीज हो रहा है, बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज हो रहा है। बाकी ये पूरा था आपका कंसेप्ट कुकर के अंदर। तो अगर कोई पूछे कि कुकर के अंदर खाना जल्दी क्यों पक जाता है, क्योंकि वहाँ का प्रेशर या फिर दाब क्या होता है, बढ़ जाता है। प्रेशर इंक्रीज होने के कारण वहाँ का क्वथनांक यानी कि बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होती है, इंक्रीज हो जाती है।
जिससे जो पानी 100 डिग्री सेल्सियस में उबल रहा था अब वो 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर तापमान पे उबलेगा। अगर ऊपर तापमान पे उबल रहा है तो उसके पास ऊष्मा भी उससे अधिक होगी, जिससे अब वो आलू जो 10,000 कैलोरी से जो ऊष्मा खींच रहा था, अब ये ऊष्मा किससे खींचेगा, 10,400 कैलोरी से। यानी समझिए कि आपके पास 10,000 रुपया है और आपके पास 10,400 एक व्यक्ति, तो किससे इस आलू को ज़्यादा पैसा मिल सकता है, इससे मिलेगा। इसलिए खाना जल्दी भी पकेगा, या पहाड़ों पे चलेंगे तो खाना पक जाएगा। घर में प्रेशर कुकर इसलिए यूज़ करते हैं ताकि हमारी गैस कम लगे, खाना जल्दी पक जाए, क्योंकि प्रेशर अधिक हो जाती है, बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज हो जाती है। ये था इसके पीछे का लॉजिक। और कोई भी लिक्विड आप लीजिएगा उसका बॉइलिंग पॉइंट फिक्स नहीं होता है। समुद्र तल पर पानी की बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री सेल्सियस होती है, अल्कोहल की अलग होगी। अब ये डिपेंड करता है जैसे जैसे आप हाइट को इंक्रीज करेंगे या डिक्रीज करेंगे तो उसकी बॉइलिंग पॉइंट की वैल्यू भी इंक्रीज या डिक्रीज करते चली जाएगी। दैट्स ऑल, ये कंसेप्ट है। अब मिलते हैं कल हम लोग इम्प्योरिटी वाटर में नमक सॉल्ट वगैरह मिला करके मेल्टिंग पॉइंट, फ्रीजिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट के कंसेप्ट को समझेंगे।